कम समय में यदि आप एक बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनाना चाहते हो तो ये रेसिपी आपको बहुत ही काम आने वाली है। तो यहाँ पर इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप पोहा। पोहा को पानी में वॉश करने के बाद आप उसे पानी में दो मिनट के लिए भिगो कर रखिए ताकि वो सॉफ्ट हो जाए और फिर इस पोहा को आपको मिक्सी में डालकर उसको पीसना है ताकि उसकी एक पेस्ट बनकर रेडी हो जाए। अब हम यहाँ पर इस पोहा की पेस्ट को एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसी के साथ साथ हमें यहाँ पर डालना है वन फोर्थ कप सूजी यानी कि सेमोलिना, जिसे हम रवा कहते हैं। आपके घर में जो भी मोटी या बारीक सूजी अवेलेबल हो, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसी के साथ साथ यहाँ पर जाएगा वन फोर्थ कप कर्ड यानी कि दही। और फिर मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ एक बड़ी चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब बस हमें यहाँ पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। और फिर हम यहाँ पर इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और इसका हमें एक थिक बैटर रेडी करना है। यदि आपका दही बहुत ज़्यादा पतला है तो फिर आपको यहाँ पर पानी का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। यदि बाई चांस आपसे यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी ऐड हो जाता है तो फिर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए आप इसमें थोड़ी सी सूजी और डाल सकते हो ताकि जो सूजी है वो इस पानी को पी ले। चलिए यहाँ पर जो बैटर है ये रेडी हो चुका है और अभी फ़िलहाल ये थोड़ा सा पतला लग रहा है, लेकिन इस बैटर को हम ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे ताकि जो सूजी है वो पानी पीकर अच्छे से फूल जाए। तकरीबन 10 मिनट हो चुकी है और जैसे कि आप देख सकते हो कि जो सूजी है इसे काफ़ी सारा पानी सोक कर लिया है और अभी जो बैटर है ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। और यहाँ पर अप्पे बनाने के लिए हमें बिल्कुल इसी प्रकार की कंसिस्टेंसी चाहिए। अब इस बैटर में मैं ऐड कर रहा हूँ एक बड़ी चम्मच अदरक और हरे मिर्च की पेस्ट। आप चाहो तो अदरक और हरे मिर्च को एकदम ही बारीक बारीक चॉप करके भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इसमें जाएगा आधा छोटी चम्मच क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा, एक चौथा छोटी चम्मच काले मिर्च पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर। और अब हम इसमें कुछ कटी हुई सब्जी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक प्याज, एक शिमला मिर्च, थोड़ा सा गाजर और थोड़ा सा धनिया। आप चाहो तो इसमें मकाई के दाने, फ्रेंच बीन्स या फिर टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब बस हमें यहाँ पर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। यदि आप इसमें कुछ और वेरिएशंस लाना चाहते हो तो फिर आप इसमें थोड़े से मसाले या फिर शेजवान सॉस डाल सकते हो। चलिए यहाँ पर जो अप्पे बनाने का बैटर है ये बनकर रेडी हो चुका है। और अब सबसे आखिर में हमें यहाँ पर इस बैटर में डालना है एक छोटी चम्मच इनो। मैंने यहाँ पर रेगुलर फ्लेवर वाला इनो का इस्तेमाल किया हुआ है। आपके घर में जो भी इनो अवेलेबल हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। और इस इनो के ऊपर हम बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि ये जो इनो है ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। इनो को आप इस बैटर में बहुत ज़्यादा देर तक फेंटते मत रहिएगा, वरना इसका जो असर है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा। तो बस आप इसको एक बार फटाफट से मिक्स कर लीजिए।
तो अब आपको यहाँ पर इस प्रकार का एक अप्पम पैन या फिर एक अप्पम मेकर लगेगा और इस अप्पम पैन को हम तेल से अच्छे से ग्रीस करेंगे। तो यहाँ पर मैं इस रेसिपी को और हेल्दी बनाने के लिए disano का extra light olive oil use कर रहा हूँ। ये जो ऑयल है ये आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा है और ये ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल ऑयल है। तो अगर आपको भी ये disano का एक्स्ट्रा लाइट ऑलिव ऑयल ख़रीदना हो तो उसके लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। इस अप्पम पैन को तेल से ग्रीस करने के बाद हमने जो बैटर रेडी किया हुआ था वो हम यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे। लेकिन ध्यान रहे कि आपको बहुत ज़्यादा बैटर यहाँ पर इसमें नहीं डालना है, वरना ये जो बैटर है ये फूल कर बाहर आ जाएगा और इससे इसका जो शेप है वो बिगड़ जाएगा। अब हमें इसको ढककर तब तक पकाना है जब तक कि दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाता। एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखें कि आपको इसको हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, वरना ये फटाफट से ब्राउन तो हो जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसीलिए इसको हमेशा स्लो फ्लेम पर ही सेकिए। स्लो फ्लेम पर सेकने से ये बाहर से ब्राउन और क्रिस्पी तो होगा ही, साथ ही साथ अंदर से अच्छे से पक भी जाएगा। और इसको अच्छी तरीके से पकने में मुश्किल से पाँच मिनट लगेगी। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो अप्पे है ये काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं और इसकी जो ऊपर की साइड है ये भी अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पर इसको पलट लेंगे और ठीक इसी तरह हमें इसकी दूसरी साइड को भी स्लो फ्लेम पर सेकना है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो कि ये जो अप्पे है ये दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुके हैं और काफ़ी बढ़िया सा ब्राउन कलर आ चुका है यहाँ पर। तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। तो लीजिए यहाँ पर ये गर्मा गर्म एकदम ही हेल्दी और एकदम ही कम तेल में बनने वाले अप्पे बनकर रेडी हो चुके हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना।